रक्षा मंत्री राजनाज सिंग ने मंगलवार को अमरीकी रक्षा मंत्री मार्क एस्पेसर के साथ टेलिफोन पर बातचीत की रक्षा मंत्री ने मार्क एसपर को अमरीकी रक्षा मंत्री के रूप में उनकी नियुक्ती पर बधाई दी रक्षा मंत्री ने सीमा पार आतंगवाद का मुद्धा उठाया और शेत्र में शांती और स्थिर्था बनाय रखने के भारत के प्रयास के लिए अमेरिकी समर्थन की सराना की उन्होंने कहा कि आर्टिकल 370 से संबंदित मुद्धे भारत का आंतरिक मामला है जिसका उदेशित जमु कश्मीर के लोगों के लिए आर्थिक विकास, लोक्तंत्र और सम्रिधी में सुधार करना है अमेरिकी रक्षा मंत्री मार्क एस्पर ने भारत की सराना करते हुए जमु कश्मीर के हाली अगटना करम को भारत का आंतरिक मामला बताया उन्होंने उमीद जताई कि भारत और पाकिस्तान के बीच किसी भी मुद्धे को द्विपक्षिय रूप से हल किया जाएगा इसे पहले सुमवार को प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने अमरीकी राश्पती डोनाल ट्रम से फोन पर आधे घंटे बाचीत की थी इस बाचीत में पीम मोधी पाकिस्तान का नाम लिये बगैर उन्होंने कहा कि शेत्र के कुछ नेताओं की तीखे बयानबाजी और भारत के खिलाफ हिंसा को बढ़ावा देना शांती के अनुकूल नहीं है पाकिस्तान के प्रधान मंतरी इमरान खान 370 हटाये जाने के बाद से पीम मोधी और भारत को लेकर लगतार भड़काओ बयान दे रहे हैं मोधी और ट्रम ने द्विपक्षिय और शेत्रिय मामलों पर बात चीत की